हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश कांस्टेबल की मेरिट लिस्ट की। तो 2017 में कांस्टेबल की मेरिट लिस्ट या मेरिट लिस्ट और कट ऑफ क्या रहा था उसकी बात करेंगे। और 2021-22 की जो हमारी वैकेंसी है, जो 19 वाली की एग्ज़ाम लेट हुई थी, उसका कट ऑफ क्या रहने वाला है, इन दोनों चीज़ों पर हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए हम देखते हैं कि किस प्रकार से 2017 में फाइनल कट ऑफ रहा था और 21-22 में क्या फाइनल कट ऑफ रह सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट फेज़ की। तो फर्स्ट फेज़ में हम देखते हैं जब फिजिकल से पहले जो मेरिट बनकर आई थी उसमें जनरल का कट ऑफ सत्तर पॉइंट पाँच रहा था, मेल का मेल का कट ऑफ रहा था सत्तर पॉइंट पाँच और फीमेल का कट ऑफ रहा था forty two point six nine point, मतलब बयालीस पॉइंट उनसत्तर पॉइंट फीमेल का कट ऑफ रहा था। उसके बाद हम बात करते हैं obc की। तो obc के कट ऑफ की बात करते हैं तो sixty seven point forty five रहा था जो कि मेल का कट ऑफ obc में, और फीमेल की बात करते हैं वापस इसी में तो इकसठ पॉइंट तेईस obc में फीमेल का कट ऑफ रहा था। 2017 की वैकेंसी का हम बात कर रहे हैं। उसके बाद बात करेंगे इक्कीस बाईस की वैकेंसी में क्या कट ऑफ रहने वाला है। उसके बाद हम बात करते हैं एसटी की, तो उनपचास पॉइंट सात तो मेल का कट ऑफ रहा था और बयालीस पॉइंट इठहत्तर बयालीस पॉइंट अठहत्तर रहा था फीमेल का कट ऑफ। तो आप देख लीजिए 2017 में जो फर्स्ट फेज फिजिकल से पहले जो मेरिट लिस्ट आई थी, जो लिस्ट आई थी फिजिकल के लिए, उस लिस्ट का क्या कट ऑफ रहा था, हम पहले फर्स्ट फेज का देख रहे हैं। इसमें हम बात करते हैं एससी की। तो एससी में मेल का कट ऑफ हम देखते हैं तो छप्पन पॉइंट नवासी रहा था और एससी में मतलब महिला की हम बात करते हैं फीमेल की, तो अड़तालीस पॉइंट तिरसठ इसका फर्स्ट फेज़ का कट ऑफ रहा था। तो इस प्रकार हम देखा है 2017 की वैकेंसी में जनरल का फर्स्ट फेज़ कट ऑफ सत्तर पॉइंट पाँच, फीमेल का बात करते हैं तो उनसे बयालीस पॉइंट उनसत्तर, OBC sixty seven point forty five और sixty one point two three female का कट ऑफ। एसटी की बात करते हैं उनपचास पॉइंट सात मेल का और बयालीस पॉइंट अठहत्तर फीमेल का रहा था, छप्पन पॉइंट नवासी मेल का रहा था और अड़तालीस पॉइंट अड़सठ फीमेल का रहा था। इस बार हम यहाँ देखते हैं जनरल की महिलाओं का कट ऑफ या उसके आरक्षण को लेकर के एक केस भी चल रहा है, तो उस चीज़ को हम बाद में देखेंगे। पहले हम बात करते हैं फाइनल कट ऑफ की। तो जनरल का जो final cut off first phase में रहा था उसमें हम देखते हैं सत्तर पॉइंट पाँच से बढ़कर के पचहत्तर पॉइंट बावन हो गया था। तो ये इतनी लीड इसमें फाइनल मेरिट में रही थी जनरल मेल की। फीमेल की बात करते हैं तो बयालीस से बढ़कर के छियालीस पॉइंट सेवेंटी नाइन हो गया था, जो कि फाइनल मेरिट रही थी। जितने अभ्यर्थी फिजिकल पास हुए थे, फिजिकल क्लियर होने के बाद ये मेरिट बढ़कर के फर्स्ट फेज से सेकेंड फेज या फाइनल कट ऑफ में हम इसको देखते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं obc की, तो sixty seven point forty five male की रही थी, जो कि बढ़कर के तिहत्तर हो गई थी। यहाँ पर भी लगभग छः नंबर की लीड बनाई थी इसने। और इस प्रकार हम देखते हैं महिलाओं में तो सिक्सटी वन से लगभग sixty six point sixty nine ये कट ऑफ फीमेल की हो गई थी। ये ऊपर वाली जो कट ऑफ लिख रहा हूँ मैं ये मेल की रहेगी और नीचे वाली जो कट ऑफ है ये फीमेल की रहेगी। ठीक है, यहाँ मुझे और चीज़ें लिखनी है तो मैं जगह छोड़ रहा हूँ। उसके बाद हम बात करते हैं एसटी की तो final cut off ST boys का रहा था 55.72 और गर्ल्स की बात करते हैं तो सैंतालीस पॉइंट सत्ताईस इसका फाइनल कट ऑफ गर्ल्स का रहा था। उसके बाद एससी की बात करते हैं तो तिरसठ पॉइंट तिरालीस रहा था मेल का कट ऑफ और फीमेल कट ऑफ की बात करते हैं तो पचास पॉइंट चौवालीस फीमेल का फाइनल कट ऑफ रहा था। तो इस प्रकार से आप देख लीजिए कि कितने नंबर की लीड आई थी 2017 में। फर्स्ट फेज जो कि फिजिकल का होता है, फिजिकल के बाद की हम बात करते हैं फाइनल कट ऑफ में कितना अंतर आया था। उसके बाद वैकेंसीज, नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात कर लेते हैं। यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज है, ये नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करते हैं तो चार हज़ार चार सौ अट्ठानवे पद हमें यहाँ जनरल मेन के लिए अलॉट हुए थे और फाइनल अलॉटेड के बाद हम देखते हैं तो पाँच सौ अठहत्तर पद और इसमें जोड़े गए थे और टोटल इसमें इन पदों को यहाँ पर भरा गया था। उसके बाद हम बात करते हैं जनरल फीमेल की बात करते हैं तो अठारह सौ इक्यावन पद हमें उस समय पे जनरल फीमेल के भरे गए थे और फाइनल अठारह सौ इक्यावन ही महिलाओं को यहाँ पर इस पद पे नियुक्ति दी गई थी। उसके बाद हम बात करते हैं obc में तो आठ सौ पचपन पद obc के reservation में आए थे। आठ सौ पचपन में से सैंतीस पद और जोड़ करके और आठ सौ बानवे मेल के पदों को भरा गया था और दो सौ पचानवे पद जो है ये फीमेल के obc, obc फीमेल के पद यहाँ पर भरे गए थे। उसके बाद हम बात करते हैं एसटी की तो सोलह सौ तिरालीस प्लस दो सौ सैंतालीस ये तो है नेट पद और ये साथ में अलॉट करके भरे गए हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं सोलह सौ तिरालीस प्लस दो सौ सैंतालीस या इनको आप टोटल मानकर भी चल सकते हैं, टोटल इतने पद भरे गए थे दोनों का योग, तो इतने पद सोलह सौ तिरालीस प्लस दो सौ सैंतालीस पद इनको जोड़ लीजिए आप, तो ये है हमारे लगभग अठारह सौ से अधिक या उन्नीस सौ के अप्रोक्स पद है। तो इन पदों को मेल में एसटी से भरा गया था और पाँच सौ बयासी पद महिलाओं से भरे गए थे दो हज़ार सत्रह में। उसके बाद हम बात करते हैं एससी की तो तेरह सौ उनचालीस प्लस एक सौ नब्बे, पंद्रह सौ उनतीस पद तो यहाँ पर मेल से भरे गए थे मेल कैंडिडेट के और चार सौ इक्यावन पद महिलाओं के भरे गए थे। जो जो मैंने यहाँ पर पद लिखे हैं ये पूरे के पूरे पद दो हज़ार सत्रह की मेरिट में कुछ भी ना घटाते हुए बढ़ाते हुए इन सभी पदों को भरा गया था। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि दो हज़ार सत्रह की वैकेंसीज में फर्स्ट फेज का क्या रहा है cut off, final cut off क्या रहा है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज क्या रही है और कितने पद यहाँ पर भरे गए हैं। तो इस प्रकार हमने इन सारी चीज़ों को देख लिया है। और उसके बाद हम बात करते हैं दो हज़ार इक्कीस बाईस की वैकेंसीज की। तो जिस प्रकार से पेपर व्यापम ने बनाए हैं, दिए गए हैं, उनमें मैं भी एक सिलेक्टेड कैंडिडेट हूँ, जो मेरा भी रिजल्ट आना बाकी है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ किस प्रकार इस साल जो पेपर आए थे, इस बार जो पेपर आए थे वैकेंसीज के MP constable के, उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस आया था। मतलब क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस में जो मिस्टेक थी वो भी बहुत ज़्यादा थी। यदि मेरी शिफ्ट की भी मैं बात करता हूँ तो मैंने जो देखा है, एनालिसिस किया है, उसमें लगभग छः से सात क्वेश्चन मेरे इसमें भी गलत थे। तो बहुत सारे क्वेश्चन में कोई प्रिंटिंग मिस्टेक है, कहीं आंसर मिस्टेक है, कहीं कहीं और कुछ और मिस्टेक है। इस प्रकार से हम देखते हैं छोटी छोटी गलतियों को देख करके इस बार मिस्टेक्स बहुत ज़्यादा की गई थी। तो लगभग आप मान के चलिए कि जो हार्ड शिफ्टें हैं उनमें कम से कम सात से आठ नंबर का नॉर्मलाइजेशन में अंतर आना तय है। जो हार्ड शिफ्ट है उनमें सात से आठ नंबर का नॉर्मलाइजेशन में अंतर आना तय है। और जो हमारी शिफ्टें हैं जो मतलब कि नॉर्मल रही है या मॉडर्न रही है उनमें भी आप देख के चलेंगे तो लगभग तीन से चार नंबर का अंतर आना तय है। इस बार नॉर्मलाइजेशन में नंबर बहुत कम शिफ्टों में, बहुत कम शिफ्टें ऐसी होगी जिनमें कम होंगे, अधिकतर शिफ्टों में नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ेंगे अपने। तो इस प्रकार से हम देखते हैं तो जो सत्रह की वैकेंसी में पेपर था उसके कंपैरिजन में अगर पेपर को देखते हैं तो पेपर का लेवल भी थोड़ा बहुत, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया था। तो इस प्रकार से अधिकतर कैंडिडेट्स के नंबर भी कम ही आए हैं। बहुत कम लोग हैं जो एटी को क्रॉस कर पाए हैं पिछली बार की तुलना में। तो इस बार हम देखते हैं कि अधिकतर लोगों के नंबर सत्तर या सत्तर, सत्तर या पचहत्तर के बीच में ही है। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। अगर आपके सत्तर के अप्रॉक्स भी नंबर है तो नॉर्मलाइजेशन में जाकर के आपका फाइनल सिलेक्शन होने की 99% संभावना है। हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकते क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला एक अलग होता है, नंबर बढ़ भी सकते हैं घट भी सकते हैं, लेकिन इस प्रकार से आप लोग इसको देख सकते हैं। उसके बाद यदि हम बात करते हैं इस बार कितना अंतर जनरल obc एसटी एससी में आ जाएगा, तो हम देखते हैं। सबसे पहले यदि हम जनरल की बात करते हैं तो जनरल में इस बार कट ऑफ जो पिछली बार पचहत्तर पॉइंट बावन रहा था, तो जनरल का कट ऑफ इस बार भी हमने रिसर्च के बाद बता रहा हूँ मैं आपको कि तिहत्तर से छिहत्तर के बीच ही फाइनल रहना है। ये आप नोट कर लीजिएगा, इस वीडियो को सेव कर लीजिएगा। मैं आपको फिर बता रहा हूँ सेवेंटी थ्री से सेवेंटी सिक्स के बीच ही जनरल का कट ऑफ इस बार रहना है। बिल्कुल भी एटी या एटी क्रॉस नहीं जा सकता है क्योंकि पेपर का level, number of question mistakes और बहुत सारी नॉर्मलाइजेशन और ऐसी जो चीज़ें हैं उनको देखते हुए फिक्स हो गया है, तय है कि कट ऑफ सेवेंटी थ्री से सेवेंटी सिक्स ही जाना है जनरल का। महिलाओं की हम बात करें तो महिलाओं के मेरिट में जनरल में कुछ भी क्लियरेंस नहीं मिल रहा है कि क्या जाना है क्या नहीं जाना है, कितनी सीटें भरी जाएगी कितनी नहीं भरी जाएगी। लेकिन फिर भी हम देखते हैं जिन महिलाओं को लिया गया है उनके आधार पर तो इनका कट ऑफ इस बार 65 से 70 के बीच जाना है, क्योंकि इस बार पिछली बार की तुलना में हम देखते हैं जनरल की महिलाओं का कट ऑफ को तो बहुत ज़्यादा अंतर आ रहा है। आप देखिए कहीं कहाँ 42 और कहाँ 65, कहाँ या फाइनल 46 और कहाँ 66, मतलब लगभग लगभग 18 से 20 नंबर का अंतर हमको देखने को मिल रहा है। तो इसमें बहुत बड़ी मिस्ट्री है, तो इस चीज़ को हम छोड़ देते हैं, लेकिन इतना हम देख सकते हैं कि 65 से 70 महिलाओं का कट ऑफ जाने वाला है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी गर्ल्स रही हैं जिनके 70 के अप्रोक्स नंबर होने के बाद भी उनका जनरल में सिलेक्शन नहीं हो पाया है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि कट ऑफ जाएगा तो 65 से 70 के बीच ही जाएगा फाइनल कट ऑफ महिलाओं का जनरल में। उसके बाद हम बात करते हैं obc मेल का, तो जो पिछली बार फाइनल कट ऑफ 73 रहा था और इस बार भी कट ऑफ से obc का यही रहने वाला है, लगभग इकहत्तर से पचहत्तर के, या पचहत्तर नहीं कहें तो इकहत्तर से तिहत्तर के बीच में।
क्योंकि पिछली बार पेपर थोड़ा सरल आया था और सरल पेपर के कारण बहुत ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेन किए थे स्टूडेंट्स ने, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो पाया है। बहुत सारी समस्याएं थी, नंबर क्वेश्चन गलत भी हुए हैं, तो उन चीज़ों को हम देखते हैं। तो वही इकहत्तर से तिहत्तर के बीच में इस बार कट ऑफ फाइनल obc का जाने वाला है। यदि obc फीमेल की हम बात करते हैं तो अड़सठ से या यूँ कहें हम सिक्सटी सेवन से सिक्सटी नाइन के बीच में जिनके नंबर हैं गर्ल्स के, उनका फाइनल सिलेक्शन दो हज़ार इक्कीस या उन्नीस वाली जो वैकेंसी है mp constable की, वो एक हमारे जो बाईस में रिजल्ट आने वाला है उसमें फाइनल इनका सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं एसटी की, तो पिछली बार जो कट ऑफ रहा था हमारे उनपचास पॉइंट सात और फाइनल कट ऑफ रहा था पचपन पॉइंट बहत्तर। तो इस बार भी एसटी में मेल में छप्पन से बासठ के बीच में कट ऑफ फाइनल हो जाएगा। मैं इतनी ज़्यादा लीड क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का फंडा ऐसा होता है जिसमें बहुत ज़्यादा नंबर बढ़ भी जाते हैं, कई बार बहुत ज़्यादा नंबर घट भी जाते हैं, और अधिकतर क्वेश्चंस इस बार के जो शिफ्टें रही हैं उनमें गलत आए हैं, तो इसलिए इनके बीच का जो ड्यूरेशन है वो बहुत बढ़ गया है। इस प्रकार हमने बहुत ज़्यादा चीज़ों को देखा है, रिसर्च किया, उसके बाद हमने ये निष्कर्ष निकाला है कि यहाँ पर कितने नंबर बढ़ और घट सकते हैं। तो उस आधार में बता रहा हूँ कि इतना फाइनल हो जाएगा। जब छप्पन से प्लस है, सत्तावन अट्ठावन, यदि बासठ से एक दो कम भी है तो फाइनल आपका फीमेल में एसटी में आपका हो जाएगा। हालांकि पिछली बार की तुलना में देखें तो मेरिट में बहुत ज़्यादा उछाल आया है, लेकिन इस बार नंबर ऑफ वैकेंसीज गर्ल्स की कम कर दी गई है, तो उस हिसाब से देखते हैं तो पद बहुत कम है, क्योंकि पिछली बार पद थे हमारे पास चौदह हज़ार और इस बार सिर्फ चार हज़ार थे, तो चार हज़ार से हमने इसको छः हज़ार किया है। लेकिन फिर भी देखते हैं छः दूनी बारह, लगभग साठ परसेंट पद हमारे पास इस बार कम है, तो इस हिसाब से मेरिट का उछलना तो तय है। लेकिन पेपर थोड़ा टफ आया था, वापस वही नॉर्मलाइजेशन का फंडा और नंबर ऑफ क्वेश्चंस की मिस्टेक्स, इनको देखते हुए हम मेरिट को यहाँ पर रोक पा रहे हैं, अन्यथा मेरिट कहाँ जाती आप सोच ही सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं एससी मेल की, तो जो sixty three point forty three पे मतलब फाइनल हुआ था तिरसठ पॉइंट तिरालीस पे, तो इस बार इनका ये देख के मान के चलिए आप कि इनका बासठ से पैंसठ के बीच में फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। मान के चलने की बात नहीं है, क्योंकि मैं यहाँ से सब तुक्के नहीं लगा रहा हूँ, मैंने बहुत सारी चीज़ों को देखा है, एनालिसिस किया है और एक निष्कर्ष के बाद मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ कि हाँ इतना कट ऑफ फाइनल जाएगा और इतने नंबर है तो आप सेफ जोन में हैं। जिस जिस कैटेगरी में जो जो नंबर लिख रहा हूँ इससे इसके बीच में आपका सिलेक्शन फाइनल हो ही जाएगा, ये तय है ना। इससे आपको एक नंबर ज़्यादा चाहिए ना कम चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं ऐसी फीमेल की, तो इस बार हम देखते हैं तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा लगभग एससी फीमेल की तिरपन से सत्तावन के बीच में मेरिट एससी फीमेल की। तो एससी जो फीमेल की मेरिट है उसमें 53 से 57 के बीच में मेरिट देख सकते हैं। अब आपको बहुत सारी चीज़ें दिख रही होगी कि यार एसटी की मेरिट पिछली बार कम गई थी, एससी फीमेल की ज़्यादा गई थी, तो इस बार ऐसा क्यों हो रहा है? तो उसमें हमें देखने को मिला है कि कई जो ऐसी फीमेल की लड़कियां हैं उनके 52, 51 नंबर पे भी उनका फाइनल से अभी सिलेक्शन हुआ है फर्स्ट फेज में। तो इस हिसाब से हम देख सकते हैं कि यदि नॉर्मलाइजेशन में अगर नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ते घटते हैं तो उस हिसाब से इनका तिरपन से सत्तावन के बीच में हो जाएगा। और यहाँ पर भी वही सेम कंडीशन बन रही है, तिरपन, छप्पन, सत्तावन, बासठ, तो ये दोनों कहीं कहीं अपने एक दूसरे के क्राइटेरिया को क्रॉस कर रहे हैं। तो एक या दो नंबर की लीड के साथ भी इनके मेरिट फाइनल आ सकती है। उसके बाद हम बात करते हैं, एक और नोटिफिकेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट आया है कल, जो कि 28 अक्टूबर को बहुत सारे बच्चों को, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये सारी चीज़ें पता चल गई होगी, जिनको नहीं चली है उनके लिए भी एक खुशखबरी की बात है कि जो ssc gd का 2019 में वैकेंसी आई थी, लगभग ढाई साल में क्लियर हुई थी। इस बार ऐसा नहीं हुआ है। जो 21 वाली वैकेंसी थी उन्होंने एक साल के अंदर अंदर उस बहुत सारी चीज़ों को क्लियर किया है, रिटर्न किया है, फिजिकल और मेडिकल भी अभी हो चुका है, तो उसका फाइनल लिस्ट बहुत जल्दी आने वाला है। और सबसे बड़ी खुशखबरी की बात यह है कि 28 अक्टूबर 2022 जो कि कल की डेट थी, उसमें यहाँ पर ssc gd की वापस वैकेंसी आ गई है और एक महीने से फॉर्म भरे जाएंगे। तो आप ssc की साइट पे जाकर के पूरी डिटेल्स को देख लीजिए, या फिर मैं एक ssc gd के लिए स्पेशल वीडियो अगला बना दूंगा, उसमें आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पर आप देखते हैं दो हज़ार बाईस तेईस की ssc gd है, जो कि चौबीस हज़ार तीन सौ उनसत्तर पद से नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और फॉर्म डलने स्टार्ट हो गए हैं। तो जितने भी स्टूडेंट्स ssc या सेंट्रल की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं वो इसको भर सकते हैं। ssc gd का नोटिफिकेशन है, पेपर भी बहुत अच्छा आता है। इस बार कुछ पेपर में चेंजेस किए गए हैं, लेकिन फिर भी बहुत सही है। और तीन ईयर का एज रिलैक्सेशन सभी को दिया गया है। यहाँ पर हम देखते हैं कि obc को तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है, एस टी एस सी में पाँच साल का मिलता है, लेकिन इस बार जनरल और ews जो भी हैं इन सभी को वर्ग को बच्चों को भी तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है, क्योंकि कोविड की वजह से तीन साल का रिलैक्सेशन मिला है। तो जो बच्चे ओवरेज हो रहे थे उनको भी एक बार और मौका मिला है। तो अच्छे से तैयारी करके आप चाहें तो चौबीस हज़ार तीन सौ उनसत्तर जो वैकेंसीज ssc gd की आई हैं इनमें वापस सिलेक्ट होकर के अपना फ्यूचर ब्राइट कर सकते हैं। तो ये बात तो हो गई ssc gd की। इसमें हम और बातें करने वाले हैं ssc में, लेकिन ssc की बातें हम अगले वीडियो में विस्तृत करेंगे। एक छोटी सी बात बलिए मैं आपको बता सकता हूँ कि ssc gd का जो पेपर है पहले सौ नंबर का होता था, अब अस्सी नंबर का होता था। पहले सौ क्वेश्चंस सौ नंबर बराबर होते थे, लेकिन अब अस्सी क्वेश्चंस और एक सौ साठ नंबर हो गए, एक क्वेश्चन दो नंबर का होने वाला है। वहीं नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है कि पॉइंट फाइव की नेगेटिव मार्किंग है, तो पॉइंट फाइव का मतलब यही हुआ कि दो नंबर का यदि एक क्वेश्चन है तो उसके लिए ये वन बाई फोर ही नेगेटिव मार्किंग मानी जाएगी, क्योंकि आधा नंबर पॉइंट फाइव बताया गया है, दो क्वेश्चन पे पॉइंट फाइव मतलब एक क्वेश्चन पे कितना हो रहा है, पॉइंट टू फाइव ही हो रहा है। तो वही बात है कि वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग ही है। बहुत सारे स्टूडेंट इसको देख के डर गए हैं कि पॉइंट फाइव की नेगेटिव मार्किंग मतलब एक बटा दो नेगेटिव मार्किंग बता दिया गया है, तो ये तो बहुत ही टफ हो जाएगा, लेकिन नहीं, क्योंकि दो नंबर का एक क्वेश्चन है तो वही उसको अगर आप डिवाइड करोगे तो एक पॉइंट पच्चीस या वन बाई फोर ही नेगेटिव मार्किंग है, इससे बिल्कुल भी सोचने और डरने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद टाइम थोड़ा कम कर दिया गया है। पहले हमें मिलते थे दो घंटे, पूरे दो घंटे मिलते थे ssc gd के पेपर के लिए, यहाँ दो घंटे मिलते थे, वहाँ पर एक घंटा कर दिया गया है। और पहले आते थे सौ क्वेश्चंस, वहाँ पर अब कर दिए गए हैं एटी क्वेश्चंस, क्वेश्चंस बीस कम किए गए हैं और टाइम पूरे साठ मिनट का कम कर दिया गया है। तो अपने को थोड़ी प्रैक्टिस अच्छी करनी पड़ेगी क्योंकि क्वेश्चन कम ज़्यादा नहीं किए गए हैं और टाइम बहुत ज़्यादा कम किया गया है। उसका कारण भी यही है कि मेरिट बहुत ज़्यादा उछाल मार रही है, तो उसको कवर करने के लिए अब परीक्षा के पैटर्न को बदलना भी ज़रूरी हो रहा है। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा किया है। उसमें सबसे अच्छी बात यह होगी कि ssc gd में एडवांस मैथ्स है, उसमें सिर्फ मेंसुरेशन आएगा, ज्योमेट्री या ट्रिग्नोमेट्री जो आती थी अधिकतर उसको हटा दिया गया है। तो यहाँ पर आपके लिए फ़ायदे की बात है, यहाँ पर सिर्फ मेंसुरेशन आएगा, क्योंकि अधिकतर स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो एडवांस मैथ्स को पढ़ने में थोड़ा बोरिंग महसूस करते हैं, उस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं, क्योंकि वहाँ पर फार्मूलों को अधिकतर चीज़ों को रटना पड़ता है। तो उस चीज़ को हटा दिया गया है। आते भी हैं तो बहुत रेयर केस में एक या दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, या अगर नोटिफिकेशन के हिसाब से आप देखते हैं तो उसमें आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन मेंसुरेशन से क्वेश्चन अवश्य आएंगे, ट्रिग्नोमेट्री को हटा दिया गया है। तो इस प्रकार से आप ssc gd के लिए अगर और जानकारी पाना चाहते हैं तो अगले वीडियो में देखते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.